अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अमेजिंग से वनीला बर्थडे चॉकलेट केक की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको हम बहुत ही आसान इंग्रेडिएंट्स के साथ बना के तैयार करेंगे, जो कि हमारे घर में हर वक्त मौजूद होते हैं। इस केक को हम विदाउट Oven एक पतीले में बनाएंगे और ना ही हम इसमें बटर का इस्तेमाल करेंगे और ना ही किसी भी Cream का, और फिर भी ये बहुत ही ज़बरदस्त सा बन के तैयार होगा। इस केक को जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके मुझे सब्सक्राइब कीजिए और साथ में घंटी के निशान पे क्लिक करके नोटिफिकेशंस ऑन कीजिए। इससे मैं जब भी रेसिपी अपलोड करूँगी वो सबसे पहले आपको मिलेगी और ये बिल्कुल फ्री है। ये केक हम विदाउट Oven बनाएंगे तो उसके लिए हमें चाहिए होगी एक बड़ी सी पतीली। पतीली बिल्कुल खाली होनी चाहिए, यानी कि इसके अंदर कुछ भी नहीं डालेंगे और पतीली को हल्की आंच यानी कि लो फ्लेम पे रख के हम आधे घंटे के लिए गर्म कर लेंगे। फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए। सबसे पहले हम 6 से 7 इंच का एक गोल baking pan ले लेंगे और उसको oil की मदद से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। आप चाहें तो आप यहाँ पे बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आपके पास ऐसा गोल baking pan ना हो तो आप अपने घर पे कोई steel का या aluminium का कोई bowl होता है वो ले लें, या फिर आप कोई छोटी पतीली भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे। अब इसमें baking pan के साइज़ का बटर पेपर काट के लगा लें, ये इम्पॉर्टेंट है, लेकिन अगर से आपके पास बटर पेपर ना हो तो कोई मसला नहीं है, आप इसके ऊपर मैदा छिड़क लें और एक्स्ट्रा मैदा जो है वो निकाल लें। इससे ये होता है कि केक और पैन के दरमियान में मैदे की एक कोटिंग बन जाती है, जिसकी वजह से केक जो है वो पैन से नहीं चिपकता और ईजिली डिमोल्ड हो जाता है। अब हम केक का बैटर बना के तैयार कर लेंगे तो उसके लिए हम एक बोल में हाफ कप पाउडर चीनी ले लेंगे। सिंपल जो वाइट चीनी होती है उसको आप ग्राइंडर में पीस के पाउडर बना लें। 1/4 cup oil, simple refined oil जो होता है, ऐसा कोई oil जिसमें स्मेल ना हो स्ट्रॉन्ग। 1/4 कप दही यानी कि curd. अब हम एक विस्क ले लेंगे और विस्क की मदद से इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास विस्क नहीं हो तो आप चम्मच से भी ऐसा कर सकते हैं। जब सब कुछ आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम एक छन्ना ले लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे 1 कप flour यानी कि मैदा, half teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon baking soda, a pinch of salt यानी कि बस चुटकी भर नमक, vanilla essence half teaspoon, 1 teaspoon white vinegar यानी कि सफ़ेद सिरका और हाफ कप दूध ले लेंगे। इसको आधा डालेंगे अभी, बैटर को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे।
और बाकी का आधा डाल के अच्छे से पूरे बैटर को मिक्स करेंगे तब तक जब तक सब कुछ अच्छे से स्मूथ ना हो जाए। अगर से आपके पास vanilla essence ना हो तो आप उसे भी स्किप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखिए सब कुछ अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारे केक का बैटर जो है वो अच्छे से तैयार हो चुका है। अब हम इसको ग्रीस किए हुए बोल में डाल लेंगे। अब हम इसको बेक कर लेंगे। तो पतीली जो है वो ऑलरेडी प्री हीट हो चुकी है। अब हम इसमें स्टैंड डालेंगे सबसे पहले ताकि हमारा जो केक है वो पतीली के बॉटम पे ना लगे, थोड़ा सा फासला हो। और अब हम इसको कवर करके केक को बेक कर लेंगे 45 टू 50 मिनट्स के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे। और पतीली को कवर करने के बाद हम इसके ऊपर कोई हैवी सी चीज़ रख देंगे। 45 मिनट से पहले हम केक का जो ढक्कन है उसको बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे। 45 मिनट्स के बाद हम केक को चेक कर लेंगे। एक नाइफ लें, आप उसको केक के दरमियान में डालें और अगर वो क्लीन बाहर आए लाइक दिस, तो इसका मतलब है कि हमारा केक जो है वो अच्छे से बेक हो चुका है। अब हम केक को प्रॉपरली ठंडा कर लेंगे, यानी कि रूम टेम्परेचर पे आने के लिए छोड़ देंगे। और तब तक हम अपने केक की आइसिंग या फ्रॉस्टिंग तैयार कर लेंगे विदाउट एनी Cream और Butter. तो केक की आइसिंग बनाने के लिए सबसे पहले हम 2 tbsp flour यानी कि मैदा ले लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे 1/4 कप Powdered sugar यानी कि पाउडर चीनी, 1/4 कप पाउडर दूध, जो सूखा पाउडर दूध होता है वो ले लें, 1 कप water यानी कि 1 कप पानी, और इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर लेंगे हाफ टी स्पून vanilla essence ताकि हमारी जो आइसिंग यानी कि glaze है उसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आए वनीला का। तो ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसको ले लेंगे और एक पैन ले लेंगे, उसको लो फ्लेम पे रखेंगे और ये जो मिक्सचर है इसको पैन में डाल देंगे। अब हम इसको लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे तब तक जब तक इसका जो तमाम, अ, इंग्रेडिएंट्स है वो अच्छे से आपस में मिल ना जाएं, अच्छे से ये glaze कुक ना हो जाए, इसका कच्चापन जो है वो दूर ना हो जाए, अच्छे से ये थिक हो जाएगी जब तक। तो देखिए glaze जो है वो हमारी एक प्रॉपर कंसिस्टेंसी में आ चुकी है लाइक दिस। देखिए कितनी खूबसूरत सी लग रही है। ये देखिए कोई लंप नहीं है, बिल्कुल स्मूथ glaze है। यहाँ पे हम 2 drops of red food colour डाल देंगे लाइट पिंक कलर बनाने के लिए, और इसको प्रॉपर मिक्स नहीं करेंगे, हल्का सा मिक्स करेंगे। ऐसे मिक्स करेंगे कि इसमें 2-3 शेड्स हों। तो हमारा केक जो है वो प्रॉपरली ठंडा हो चुका है। इसको डिमोल्ड कर लेंगे तो इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे, केक को टर्न कर लेंगे। केक आसानी से बाहर आ जाएगा बटर पेपर की वजह से। और आप बटर पेपर ना भी लगाएं तो जब आप मैदा लगाएंगे तो उसकी कोटिंग जो होगी वो केक और पैन को आपस में नहीं चिपकने देगी।
अब हम तैयार की हुई glaze फटाफट से इसके ऊपर डाल देंगे without wasting any time, because अगर से आपने इसको ऐसे छोड़ा तो फ़ौरन से glaze जो है वो पैन में ही सेट हो जाएगी और जो हम इसको केक पे पोर करेंगे तो ये पोर नहीं होगी। अब बाकी की जो glaze ट्रे में नीचे गिर गई है आप उसको बोल में जमा करके साथ में केक के सर्व कर सकते हैं और ये glaze जो है वो केक को बहुत ही अच्छे से कॉम्प्लीमेंट भी करेगी। तो जिन लोगों के पास Cream या Butter ना हो वो इसको आराम से बना के एक बहुत ही ज़बरदस्त सा हैप्पी birthday cake एंजॉय कर सकते हैं। अब हमें इसके ऊपर हैप्पी बर्थडे लिखना है, साथ में जिसकी बर्थडे हो उसका नाम भी लिख सकते हैं। तो उसके लिए हम Cream या Butter बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, मैदा, कॉर्नफ्लावर, पानी, दूध कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। सिंपल एक चॉकलेट ले लेंगे, कोई सी भी चॉकलेट ले लें आप, दस रुपये बीस रुपये वाला पैकेट। एक सॉस पैन में आप पानी डालें थोड़ा सा और उसको हल्की आंच पे पानी को गर्म कर लें। इसमें चॉकलेट का पैकेट डाल दें और तकरीबन इसको थर्टी टू फोर्टी सेकेंड्स के लिए पानी में मिक्स करें। इतनी देर में चॉकलेट जो है वो मेल्ट हो जाएगी और जब चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी तो हम चॉकलेट को ले लेंगे। इसके रैपर का कॉर्नर जो है उसको बहुत ही ध्यान से काटेंगे कि एकदम उसमें जो होल हो वो छोटा होल हो। और अब हम इसकी मदद से इस केक के ऊपर कुछ भी लिख सकते हैं। केक में हमने किसी Butter या Cream का इस्तेमाल नहीं किया, इसको विदाउट Oven बना के तैयार किया है। लेकिन जो भी इस केक को देखेगा वो बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगा कि इसको इतनी आसान ingredients के साथ बना के तैयार किया है, जो कि घर में हमेशा मौजूद होते हैं। तो अगर से आपको इस केक की रेसिपी पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस रेसिपी को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इसको अपने घर वालों के लिए, अपने फ्रेंड्स के लिए बनाइए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस देखते रहिए। अल्लाह हाफिज़।